अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आज एक बड़े मज़े का पीस ऑफ हिस्ट्री, तारीख़ का हिस्सा मुझे मिल गया, तो मैंने कहा उस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। आपने नाम तो सुना होगा वेबले एंड स्कॉट का। तो वेबले रिवॉल्वर्स ट्रेडिशनली जो ब्रिटिश आर्मी के लिए बनाए या बनाए गए थे और बेतहाशा लाखों की तादाद में बनाए गए और एटीन एटीज़ से लेके ऑलमोस्ट 1970 तक ये उनकी फ़ौज ने मुख्तलिफ़ कैलिबर्स में मुख्तलिफ़ आइटरेशंस उसकी शेप्स वगैरह उस, उसकी उन्होंने यूज़ की। तो आ, मुझे एक बड़ा अच्छा revolver मिल गया जो बहुत ज़बरदस्त कंडीशन में नहीं लेकिन वर्किंग हालत में है और अठतीस बोर जिसको कहते हैं बड़ा वो मशहूर हुआ और इसको बल्कि कहते हैं thirty eight bore Webley and Scott Mark four. वो मुख्तलिफ़ उसकी डिज़ाइन एंड मॉडल चल लाया। ट्रेडिशनली उन्होंने उसको जब बनाया था एक ज़माने में तो वो point four five five calibre में था, तो बड़ा पोटेंट राउंड था। तो बाद में उनको ख्याल आया कि जी हम किसी एक ऐसे कैलिबर में बनाएं जो थोड़ा सा मैनेजेबल भी हो आ, आ, उनके लिए फील्ड में। और उनका as an official side arm वो काफ़ी अच्छे से काम कर रहा था, मतलब बड़ा अच्छा उसको उनको सर्विस दे रहा था। और क्योंकि ब्रिटिश एम्पायर एक बहुत जगह पे पूरी दुनिया में फैला हुआ था और बहुत ज़्यादा उनके हर जगह पे ज़ाहिर बात है <laughs> जंगें भी की उन्होंने जो कुछ भी किया, तो फिर उन्होंने अठतीस बोर में ये वेबले से डिज़ाइन करवाया। तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात ये हुई कि वेबले से डिज़ाइन कराने के बाद वो चले, जब बनवाने की बारी है तो एनफील्ड के पास चले गए। तो वेबले वालों ने इसको British government ministry of defence को उनको सू कर दिया। वो फिर कोर्ट में केस चला गया, उन्होंने को पच्चीस सौ पाउंड बताया कि जी हमारा डिज़ाइन है और इन्होंने चोरी कर लिया और जो कुछ भी है। तो बहरहाल कोई पैसे मैसे दे दिला के मेरे ख्याल में कुछ ज़माने में बारह साढ़े बारह सौ पाउंड दे के वो मसला हल कराया गया और एनफील्ड ने बनाने शुरू कर दिए। लेकिन इंटरेस्टिंग बात ये हुई कि उस ज़माने में फिर जंग लग गई। जब जंग लग गई तो उन्होंने कहा यार हमें तो अभी ज़्यादा चाहिए होंगे, तो फिर उन्होंने वेबले के पास जाना पड़ा और उसे वो बनवाने पड़े। तो बेतहाशा आए और ज़ाहिर बात है एम्पायर बहुत ज़्यादा फैला हुआ था पूरी दुनिया में, हर जगह पे आपने तारीख़ पढ़ी होगी कहाँ कहाँ पे जंगें हुई और किस तरीके से। तो आ, आ, किया उन्होंने इस्तेमाल क्या किया जी, revolver ज़माने में इस्तेमाल कर, ट्रेडिशनली उनके पास फ़ौज के पास ही होता था शुरू से। बल्कि अगर आप पढ़ें बड़े मज़े की वो story of Malakand field force, एक वो विंस्टन चर्चिल एक उनका गुजरा, बाद में प्राइम मिनिस्टर भी बने थे, तो उसने भी बड़ा लिखा हुआ है कि जी मेरे पास साइड आर्म मेरा revolver होता था और इस तरीके से बड़ी हिस्ट्री का एक वो हिस्सा है। उस उस चीज़ को उन्होंने इतना ज़्यादा बनाया, इतने नंबर्स में बनाया कि मेरे ख्याल में लाखों में चले गए थे, बेतहाशा बेतहाशा पिस्टल्स सॉरी रिवॉल्वर्स बनाए थे। सिंपल डिज़ाइन। और मज़े की बात यह है कि उसकी अठतीस में तो मैंने बत्तीस बोर की मैंने बहुत सारी इस तरह की कॉपीज़ बनते हुए देखी हैं जो दरे में, हमारे दरे में मतलब सेवेंटीज़ में बड़ी पॉपुलर थी, बनाई थी उन्होंने बना के। ग़ालिबन इसका था और ग़ालिबन स्मिथ एंड वेसन का भी बनाया था, I am not sure but लेकिन ये तो मैंने देखी है बड़ी अच्छी उस ज़माने में। बल्कि एक बत्तीस बोर क्योंकि इन किस्म का वो था कैलिबर था पाकिस्तान में तो उसके उन्होंने रिवॉल्वर्स दरे वाले बड़े खूबसूरत और बड़े बड़ी क्वालिटी के बनाते थे। और अभी भी कुछ लोगों के पास जो शौकीन उन्होंने रखे हुए हैं। बहरहाल कहने की बात यह है कि जी वो एक सिंपल डिज़ाइन था, सिक्स शॉट revolver होता था, top break top break revolver है और बड़ी उसने सर्विस थी। नाइनटीन सेवेंटीज़ में कहीं उसको फ़ेज़ आउट किया, फिर पाकिस्तान इंडिया जब ज़ाहिर बात है फोर्टी सेवन में अलग हुए तो फिर ये यही रिवॉल्वर्स और ये सारी चीज़ें इधर फ़ौज के हिस्से में आ गई और अभी जाके कहीं मेरे ख्याल में दस पंद्रह साल पहले उन्होंने उसको फ़ेज़ आउट करना शुरू किया है। तो उस ज़माने का बड़ा ज़बरदस्त हथियार था क्योंकि एक साइड पे अमेरिकन जो थे वो नाइनटीन इलेवन यूज़ कर रहे थे, जर्मन जो थे वो P Walther P thirty eight और P zero Luger P zero eight use कर रहे थे। तो ब्रिटिश साइड में एक ये बड़े मज़े की चीज़ थी जो एक तारीख़ का हिस्सा है और उसके बारे में मेरे ख्याल में बात करना बहुत ज़रूरी है। तो चलते हैं एक छोटा सा रिव्यूज़ का देखते हैं। Thank you. अच्छा भाई, तो हम बात कर रहे थे इस Webley revolver की, अठतीस बोर ब्रिटिश डिज़ाइंड, 1932 में कहीं इसकी प्रोडक्शन शुरू हुई थी डिज़ाइन के बाद और सेवेंटीज़ लेट सेवेंटीज़ तक ये चलता रहा। सिंगल एक्शन डबल एक्शन दोनों है और सिक्स शॉट इसका सिलेंडर है, तकरीबन ढाई पाउंड इसका वेट है। और जो रेट ऑफ फायर जिन्होंने कहा है, जिस पे ज़ाहिर बात है जिस तरीके से आप लोड करके उसको दोबारा फायर कर सकते हैं, तो तकरीबन थर्टी राउंड्स पर मिनट है एक्सपर्ट बंदे के लिए। फिफ्टी यार्ड्स इफेक्टिव रेंज जो ये कहते हैं, जिसमें बड़ा अच्छा ये फायर या जितना इफेक्टिवली आप उसको इंगेज कर सकते हैं टारगेट को। छः इंच का बैरल है इसका और सवा ग्यारह इंच का ये टोटल खुद revolver है। फ्रंट साइड और रियर जो है फिक्स्ड है और नियर रियर जो है वो एक नॉच है। ऑल मेटल है revolver और उसके बाद आप ये देखिए कि ये प्लास्टिक की इसकी वो ग्रिप्स ही हैं। होल्ड और ग्रिप में अच्छा ठीक ठाक है, मतलब आपको बहुत ज़्यादा वज़नी और उस तरीके से भी नहीं लगता, लेकिन ठीक है। आ, दूसरी बात मैंने ये देखी, आ, आ, चलें उससे पहले कि मैं बताऊँ, ये एक लीवर आप थोड़ा सा इसको यूँ करते हैं तो ये revolver खुल जाता है और साथ साथ एक तो ये इजेक्ट कर देता है बुलेट्स जो उसके अंदर होती हैं, जो राउंड पड़ा हुआ होता है। और ये इसलिए कि आप जो ही ज़ाहिर बात है जब आप यूज़ या उस ज़माने में इस्तेमाल होते थे तो एकदम यूँ करते थे, वो खुल के सारी बुलेट्स बाहर गिर जाती थी राउंड्स, और उसके बाद उसमें दोबारा आप डाल के और इसको फायर कर सकते थे। So single action double action means के जी सिंगल एक्शन में आपने ये किया और इस तरीके से फायर कर लें, बड़ी छोटी सी पुल है और बड़ी कंसिस्टेंट है। और डबल एक्शन में ऑब्वियसली पूरा ये पुल आता है और बड़ी ठीक ठाक आपको ज़ोर लगाना पड़ता है फायर करने के लिए। हाँ, ये कोई बहुत बेहतरीन कंडीशन में नहीं है, लेकिन जनरली ठीक कंडीशन में है, बहुत ज़्यादा वर्किंग है, फायर शेयर करता है। तो एक चीज़ मैंने ये देखी है कि जब आप इसे सिंगल एक्शन में फ़ायर करें तो आप सिंगल हैंडेड इसको फ़ायर कर सकते हैं और डबल एक्शन में आपको क्योंकि बड़ी लंबी पुल है और ठीक ठाक वो हिल जाता है पूरा, तो उसमें रिकमेंडेड जो है वो कम अज़ कम या मैंने देखा भी जितना भी है तो वो दोनों हाथों से फ़ायर करते हैं।
बाकी ये है कि बस ऑल मेटल है, रिवॉल्वर्स बड़े सिंपल डिज़ाइन के होते हैं और ट्रिगर गार्ड हटाना है तो ये दो स्क्रूज़ हटा लें, <clears throat> grips हटानी है तो ये स्क्रू हटा लें और सिलेंडर निकालना है तो ये दो आप स्क्रूज़ निकालते हैं और निकल आता है। एक ही पेज खोलते हैं तो पिस्टल पूरा revolver पूरा खुल जाता है। और अच्छी मज़े की चीज़ है एक जो कलेक्टर्स हैं आजकल तो खैर वो शौकीन लोग होंगे तो वही <laughs> इसको रखेंगे या मे बी थोड़ा बहुत इसको शौक़ होता है उनको फ़ायर करने का। एमुनिशन मुझे नहीं मालूम कि बड़े आसानी से इसका मिलता हो, पहले किसी ज़माने माल खाने या आर्मी के डेपोज़ वगैरह से मिल जाता था, अभी का मालूम नहीं है। तो thank you, और फिर इंशाल्लाह गपशप लगाएंगे किसी और revolver या पिस्टल के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।